हिंदू धर्म में शुक्रवार का दिन मां लक्ष्मी को समर्पित है और इस दिन विधि विधान के साथ माता लक्ष्मी का पूजन किया जाता है। मां लक्ष्मी को धन की देवी कहा गया है, क्योंकि जब वह अपने भक्तों से प्रसन्न होती है तो उन्हें सुख समृद्धि, खुशहाली और धन दौलत का आशीर्वाद देती है। जिस घर पर मां लक्ष्मी की कृपा होती है वहां आर्थिक संकट का सामना नहीं करना पड़ता, इसलिए लोग माता रानी को प्रसन्न करने के लिए शुक्रवार के दिन उनका पूजन करते हैं और उपवास भी रखते हैं। इसके अलावा ज्योतिष में कुछ ऐसे उपाय बताए गए हैं जिन्हें शुक्रवार के दिन अपनाने से पैसों की तंगी दूर होती है। शुक्रवार के अचूक उपाय। शुक्रवार के दिन मां maalaxmi के मंदिर में जाकर उन्हें लाल रंग के वस्त्र अर्पित करना शुभ होता है। यदि आप सुहागिन हैं तो शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी को सुहाग का सामान भी अर्पित करें। इसमें लाल बिंदी, सिंदूर, लाल चूड़ियां और लाल चुनरी शामिल है। ऐसा करने से मां लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलता है और मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है। मां mahalaxmi को प्रसन्न करने के लिए शुक्रवार के दिन श्री लक्ष्मी नारायण का पाठ करना चाहिए, क्योंकि यदि भगवान नारायण प्रसन्न हो जाएं तो मां लक्ष्मी भी अपना आशीर्वाद भक्तों पर बनाए रखती है। इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण को खीर का भोग लगाना काफी शुभ माना जाता है। मां mahalaxmi को लाल रंग अति प्रिय है और कहा जाता है कि यदि शुक्रवार के दिन लाल रंग के वस्त्र धारण कर पूजा की जाए तो मां का आशीर्वाद मिलता है। मां लक्ष्मी की पूजा करते समय उन्हें गुड़हल का फूल जरूर अर्पित करें, क्योंकि मां को लाल रंग का गुड़हल का फूल अति प्रिय है। यदि गुड़हल न मिले तो गुलाब का फूल भी पूजा में इस्तेमाल कर सकते हैं। शुक्रवार के दिन एक लाल रंग के कपड़े में सवा किलो चावल रखें और ध्यान रहे कि चावल खंडित नहीं होने चाहिए, यानी चावल का एक भी दाना टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। इसके बाद चावल की पोटली को हाथ में लेकर ओम श्री श्रीये नम मंत्र का पांच माला का जाप करें। फिर इस पोटली को तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से धन का लाभ होता है। शुक्रवार के दिन हाथ में पांच लाल रंग के फूल लेकर मां mahalaxmi का ध्यान करें और वह फूल तिजोरी या अलमारी में रख दें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है और सदैव आपके घर में विराजमान रहती है। मित्रों, आपको हमारी दी गई जानकारी अगर पसंद आए तो हमारे चैनल तो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकॉन प्रेस करना मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे ऐसी ही रोचक जानकारी के साथ।